Good morning friends, आज हम लोग जानेंगे मोर और मोरनी के बारे में कुछ फैक्ट्स। मोर का वैज्ञानिक नाम पावो क्रिस्टेटस है, जिसको संस्कृत में मयूर और अंग्रेजी में peacock कहा जाता है। मोर मूल रूप से 4000 वर्ष पूर्व भारत आए थे। इन इसको भगवान कार्तिकेय का वाहन के रूप में माना जाता है। मोर शिष्टता और सुंदरता का प्रतीक है, जिसको भारत सरकार ने 26 जनवरी उन्नीस में राष्ट्रीय पक्षी के रूप में घोषित किया है। मोर मोरनी बसंत ऋतु में और वर्षा ऋतु में सबसे ज़्यादा खुश रहता है। इसका सिर उसके शरीर की तुलना में काफ़ी छोटा होता है। इसके सिर के ऊपर एक खूबसूरत कलगी होती है। आमतौर पर एक मोर की लंबाई 215 सेंटीमीटर तथा एक मोरनी की लंबाई 50 सेंटीमीटर तक होती है। मोर की पूंछ उसकी कुल लंबाई का 60 से 70 परसेंट तक होता है और इसकी पूंछ में लगभग 190 रंग बिरंगे पंखे होती हैं। गर्मी समय में सारे के सारे पंखे उतार देता है, उसके बाद फिर धीरे धीरे नया पंखा उगने लगता है। जनवरी से सितंबर के बीच मोर मोरनी आपस में संबंध बनाते हैं। मोरनी एक बार में चार से बारह अंडे दे सकते हैं और इन अंडों को बच्चे में परिवर्तन होने में सत्ताईस से तीस दिन लग जाते हैं। पक्षियों में सबसे खूबसूरत पक्षी मोर होता है, लेकिन मोर का दांत नहीं होता है। इसकी चोंच की लंबाई लगभग एक इंच होता है। वर्षा ऋतु में सबसे ज़्यादा खुश मोर होता है और ये खुशी से अपनी पंखुड़ियाँ को फैला के नाचने लगते हैं। मोर हर बार अलग-अलग आवाज़ निकालती है और उनकी आवाज़ बहुत दूर तक सुनाई देता है। मोर मोरनी घोंसला नहीं बनाती है, ये लोग ज़मीन पे ही रहना पसंद करते हैं। मोर के दौड़ने की रफ्तार 16 किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। मोर सर्वाहारी पक्षी है, वो शाकाहारी भी है, मांसाहारी भी है, इसलिए सबसे ज़्यादा फेवरेट खाने में है इसको सांप। मोर का दुश्मनी है सांप से, इसलिए जहाँ भी सांप देखता है मोर उसको मार के खा जाता है। आहार में बीज, घास, पौधे, फूल की पंखुड़ियाँ, जामुन, फल सब कुछ खाता है। इनके साथ ही पनीर, मेवे, तले हुए अंडे, चावल, अनाज, झींगुर, दीमक, चींटियाँ, इन सारी चीज़ों को भी मोरनी मोर खाता है। जानकारी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। Thank you friends, thank you.